दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ आप YCMOU में एडमिशन किस प्रकार से करना है। आपको सबसे पहले इस वेबसाइट पर आना है Y C M U dot digital university dot A C, यहाँ पर आपको आना है। यहाँ पर आपको क्लिक here for admission या फिर ऊपर एडमिशन टैब पर आपको क्लिक करना है, जहाँ पर मेनू में ऑप्शंस है। यहाँ पर आपको शैक्षणिक वर्ष 2024-25 यानी कि ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर एडमिशन, यहाँ पर आपको क्लिक here for click कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर जो है आपको यहाँ पर दो प्रकार से आप यहाँ पर एडमिशन कर सकते हैं। एक है for new admission seeker student और दूसरा है 60 डिजिट वाला जो जिनके पास भी पी आर ए नंबर है, यानी कि जो ऑलरेडी स्टूडेंट है तो वो यहाँ पर जो है पी आर ए नंबर डाल के लॉगिन कर सकते हैं, कंटिन्यू कर सकते हैं, जैसे कि सेकंड ईयर थर्ड ईयर वाले। लेकिन हम फर्स्ट ईयर वाले जो है रजिस्टर पर क्लिक करेंगे, यानी कि फ्रेश एडमिशन होगा। तो यहाँ पर आपका नाम आपको डाल देना है, आपका जो भी नाम होगा एज पर आधार कार्ड यानी और आप आपका जो भी ट्वेल्थ टेन का जो सर्टिफिकेट होगा उस प्रकार से आपको यहाँ पर आपका नाम डाल देना है। आपका फर्स्ट नेम डालना है, आपका लास्ट नेम डालना है, उसके बाद आपका father, father daughter mother wife आप, या फिर हो सकता है इनका जो आपके यहाँ पर जो रिकमेंडेड है वो आपका फादर का नाम डाल देना है, ठीक है, यानी कि सन ऑफ या फिर डॉटर ऑफ। अगर आप गर्ल्स होंगी तो डॉटर करना है, अगर आप किसी की वाइफ होंगी तो आपको यहाँ पर वाइफ कर देना है। उसके बाद आपके मदर का नाम लिख देना है। उसके बाद आपको नीचे यहाँ पर आपका डेट ऑफ बर्थ डाल देना है, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ होगा वो आपको यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर जो आपका प्राइमरी मोबाइल नंबर डाल देना है, वही आपको फिर से एक बार जो है यहाँ पर दोहराना है, यानी कि आपको कंफर्म कर देना है। आपका मोबाइल नंबर इसलिए रहेगा क्योंकि आपका जो भी अपडेट वगैरह रहेगा, आपका एडमिशन अप्रूव हुआ या नहीं हुआ, जो भी यूनिवर्सिटी की ओर से आपको जो भी अपडेट मिलेगी वो आपको इस मोबाइल नंबर पर मिलेगी। कोई ओ टी पी वगैरह जो रहेगा उस पर आएगा। और आपको मेल आईडी डालना यहाँ पर जरूरी है, तो आपको मेल आईडी भी यहाँ पर आपको डाल देना है। अगर आप मेल आईडी डालेंगे तो आपको पूरा डिटेल जो आपको मेल आईडी पर आ जाएगा। उसे आपको नीचे एसेट पर क्लिक कर, क्लिक कर देना है। आप चाहे तो इसे पढ़ सकते हैं, काफ़ी लंबा खासा यहाँ पर ये जो है रिगार्डिंग्स है, तो आप इसे पढ़ सकते हैं, एग्री कर सकते हैं। उसके बाद आपको नीचे दोस्तों नीचे आपको यहाँ पर रजिस्टर का ऑप्शन दिखाई देगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे, आपके सामने देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक रजिस्ट्रेशन you I D यानी कि यूज़र आईडी आपको जनरेट हो चुका है और आपको मोबाइल नंबर और मेल आईडी आपको वेरीफाई करने के लिए बोल रहा है। तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ईमेल एक ओटीपी आ चुका है, वो ओटीपी आपको यहाँ पर डाल देना है और आपको साथ ही आपको जो है आपको एक मेल पर भी एक लिंक गई है, तो उस लिंक को आपको वेरीफाई करना है। तो उस लिंक पर आपको क्लिक करना है और आपके पास जो भी ओटीपी आ चुका है मोबाइल नंबर पर, वो ओटीपी आपको यहाँ पर डाल देना है और वेरीफाई पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर वेरीफाई पर क्लिक करेंगे, अभी आपको जो बोल रहा है मोबाइल नंबर ओटीपी वेरिफिकेशन हो चुका है। अभी आपको जो है मेल पर आपको एक लिंक मिली है, उस मेल पर आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है और मेल को आपको जो है आपका मेल जो है ऑटोमेटिक वेरीफाई हो जाएगा। तो आपका आपको मेल चेक करना है, मेल में आपको जो है वहाँ पर आपको उस पर क्लिक करना है, उस लिंक पर जो भी आपको लिंक मिली होगी उस पर क्लिक करके आपको जो है कंटिन्यू कर देना है, ठीक है। अभी आपका प्रोसेस यहाँ पर हो चुका है। आपने आपको बस आपको जब तक आप मेल पर वेरीफाई नहीं करेंगे, मेल पर क्लिक करके जो आपको लिंक मिली है, तब तक आपका अकाउंट वेरीफाई नहीं हो जाएगा, तब तक आप लॉगिन नहीं कर सकते, ठीक है। तो अभी आपका जो है यूज़र नेम तो आपका हो गया और आपका मोबाइल नंबर भी वेरीफाई हो चुका है। तो अभी आपको क्या करना है, सीधा आपको लॉगिन पर क्लिक करके लॉगिन कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका यूज़र नेम जो भी आपको मिला है वो यूज़र नेम डाल के आप यहाँ पर वन टाइम ओ टी पी डाल के आप वेरीफाई कर सकते हैं। लेकिन हमें जो है मेल पर जो है हमने वेरीफाई कर दिया है और वहाँ पर जो हमने पासवर्ड भी सेट कर दिया है, क्योंकि आपको मेल पर क्लिक करके आपको पासवर्ड सेट करना होता है। तो पासवर्ड आपने सेट कर दिया, आपका जो भी यूज़र नेम था आपको मिला था, आपने देखा होगा O T P, mobile O T P डालने के वक्त, तो आपको वो जो आपका यूज़र नेम है वो यूज़र नेम जो है डी ट्वेंटी फोर से शुरू होता है, ट्वेंटी फोर यानी कि दो हज़ार चौबीस, ठीक है, डी।
तो वहाँ से आपको इसमें डाल देना है। उसके बाद नीचे आपको पासवर्ड डाल देना है, जो भी आपने पासवर्ड क्रिएट किया था मेल पे क्लिक करके वो आपको यहाँ पर क्रिएट कर देना है और वहाँ पर लॉगिन कर देना है। तो आपको यहाँ पर पासवर्ड डाल देना है, वही पासवर्ड डाल देना है जो आपने क्रिएट किया था, और साथ ही आपको जो नीचे लॉगिन पर क्लिक कर देना है। आपका यूज़र नेम और पासवर्ड हो गया। अभी आप लॉगिन पर क्लिक करके सीधा प्रोफाइल पर आप कंप्लीट कर सकते हैं। तो इस प्रकार से दोस्तों आपकी प्रोफाइल यहाँ पर लॉगिन हो चुकी है। आपको यहाँ पर दोस्तों सीधा आपको जो है सबसे पहले आप यहाँ पर जो है डैशबोर्ड आप दिखेगा, यहाँ पर जो है फिल प्रोफाइल का ऑप्शन आ चुका है। आपको जो है यहाँ पर लगभग छः स्टेप होती है वो फॉलो करनी है, ठीक है। आपको पर्सनल डिटेल है, एड्रेस है, एजुकेशन है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर रिजर्वेशन है, फोटो साइन है और कॉन्टैक्ट डिटेल। तो फिल प्रोफाइल पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको जो है स्टेप बाय स्टेप छः की छः स्टेप आपको जो है पूरी करनी है। तो आपकी पर्सनल डिटेल रहेगी, कॉन्टैक्ट रहेगा, ठीक है, पूरा आपको यहाँ पर डाल देना है, ओके। उसके बाद जो है आप यहाँ पर अपना एप्लीकेशन को अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों आपने पर्सनल डिटेल पर क्लिक किया तो पर्सनल में आपका नाम आज आ, आ चुका है जो आपने शुरू में डाला था। उसको एक बार वेरीफाई कर देना आपको, जो भी यहाँ पर रिगार्डिंग जो भी इन्फॉर्मेशन लगेगी वो आपको डाल देनी है। जैसे कि आपको यहाँ पर मदर का नाम जो है मराठी में बता रहा है, ठीक है, तो आपको मदर का नाम जो है मराठी में डाल देना है, मराठी हिंदी में आप डाल सकते हैं, ठीक है। वो आपको चेक करना है बराबर, स्पेलिंग मिस्टेक वगैरह सब जो उसमें जो मराठी ग्रामेटिकल मिस्टेक होती है वो आपको ठीक से कर देनी है, क्योंकि बाद में नाम चेंज करने के लिए बहुत दिक्कत हो जाएगी। तो शुरू में आपको जो है अच्छा खासा नाम डाल देना है। उसके बाद आपका जो नाम है इंग्लिश में वो आपको मराठी हिंदी में डाल देना है, तो ठीक से आपको डाल देना है, जो भी आपका मराठी में होगा हिंदी में होगा वो आपको यहाँ से डाल देना है। उसके बाद नीचे दोस्तों आपको यहाँ पर कुछ डिटेल्स भर देनी है, ठीक है। अगर आपको रिगार्डिंग है तो आप इसे डाल सकते हैं, यानी कि अगर कंपलसरी है तो आप यहाँ पर कर सकते हो, ठीक है। आपका जैसे कि आपका जेंडर हो गया, आपकी डेट ऑफ बर्थ हो गई, वो तो आपने ऑलरेडी डाली थी। प्लेस ऑफ बर्थ, आपका बर्थ कहाँ पर हो चुका है, यानी कि आपका जन्म कहाँ हुआ है, तो उस सिटी का नाम आप यहाँ पर डाल सकते हैं, या फिर गाँव का नाम आप यहाँ पर डाल सकते हैं। उसके बाद आप शादीशुदा है या फिर सिंगल है वो आपके यहाँ पर सिलेक्ट कर देना, अनमैरिड वगैरह वगैरह, ठीक है। मैरिड हो तो आप मैरिड कर सकते हो, लेकिन मैरिड हो तो आपका अगर लेडीज़ है तो आपको उनके पति का नाम डालना पड़ेगा, ठीक है। और आपका रिलीजन्स क्या है, हिंदू मुस्लिम क्रिश्चियन जो भी होगा आप यहाँ पर डाल सकते हैं। उसके बाद आपको जो सब कास्ट होती है वो भी आपके यहाँ पर डालनी होती है, और उसके बाद आपकी जो कास्ट होती है उसकी कैटेगरी भी आपको डालनी होती है, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों आपको आधार नंबर डालना कंपलसरी है, और आपको आपको जो है A B C I D डालना कंपलसरी है। तो A B C I D किस प्रकार से बनाना है, आपको आप ऊपर एक आई बटन पर क्लिक करके वीडियो देख सकते हैं, या फिर नीचे मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दी है, उस पर क्लिक करके आप जो है अपना A B C I D बना सकते हैं। तो A B C I D आपको बनाने के लिए इस लिंक दी है, इस लिंक पर आप क्लिक करके जो है आप साइड में आपको लिंक मिलेगी, उस पर क्लिक करके आप जो है देख सकते हैं। तो यहाँ पर जो है हमने already A B C I D बनाया था इस स्टूडेंट्स का। तो देखिए आप यहाँ पर इस प्रकार से A B C I D है, तो इसको हम कॉपी करेंगे, ठीक है। ये बिल्कुल आपके आधार नंबर की तरह होता है, ठीक है, लेकिन आधार से अलग होता है, तो वो आपको यहाँ पर कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर देना है, ठीक है। तो ये होगा आपका यहाँ पर A B C I D. अभी आपको जो है सामने आपको कुछ ऑप्शंस मिलेंगे देखने को, आप चाहे तो उसे येस नो कर सकते हैं, ओके। तो अगर आपके पास वोटिंग कार्ड है तो आप इसे एस कर सकते हैं, अगर नहीं है तो आप ना कर सकते हैं, ओके। और पैन नंबर आपके पास अगर है तो आप डाल सकते हैं, नहीं डाला तो भी चलेगा, लेकिन यहाँ पर अगर आप डालेंगे तो अच्छा रहेगा क्योंकि आपकी प्रोफाइल उतनी वेरीफाई हो जाएगी और कोई दिक्कत नहीं आएगी, एडमिशन आपका हंड्रेड परसेंट जो है कंफर्म हो जाएगा। तो आपको यहाँ पर आपका पी आर जो आपका पैन नंबर है वो आपको यहाँ पर डाल देना है। अगर आपके पास इलेक्शन सर्टिफिकेट हो तो वो भी आप डाल सकते हैं, ठीक है। और कुछ आपका एजुकेशन गैप होगा दो तीन तीन साल का तो डाल सकते हैं, नहीं डाला तो भी चलेगा। देखिए पैन नंबर और आपका जो एजुकेशनल गैप है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट का जो है दो तीन साल का गैप रहता है, या फिर कुछ आ, मतलब एज प्लस वाले भी लोग इसमें एडमिशन लेते हैं, जैसे कि तीस चालीस साल वाले, तो उनको भी आप यहाँ पर डाल सकते हैं, नहीं डाला तो भी चलेगा। एक बार आपको इसे फिर से वेरीफाई कर देना है। आपका ब्लड ग्रुप होगा तो डाल सकते हैं, वो भी नहीं डाल सकते तो चलेगा। उसके बाद अगला स्टेप है दोस्तों, आपको सेव करने के बाद एड्रेस डालना है आपको। तो आपका जो भी करस्पॉन्डेंस एड्रेस है या फिर परमानेंट एड्रेस है तो वो आपको यहाँ पर डाल देना है। तो आपका जो भी एड्रेस है वो आप यहाँ पर डाल सकते हैं। तो हम जो यहाँ पर अभी दोस्तों एड्रेस पर टाइप करेंगे, जो भी आपका एड्रेस होगा वो आप डाल सकते हैं। जैसे कि आपका नियर बाय लोकेशन होगा। दोस्तों यहाँ पर एड्रेस की इसलिए ज़रूरत होती है क्योंकि शुरू में क्या होता था एक्चुअली, अभी तो ये सब स्टडी सेंटर पे मिल रहा है आपको बुक्स वगैरह, लेकिन शुरू में क्या होता था दोस्तों, जब आप चार पाँच साल पहले एडमिशन लेते थे तो आपका जो भी बुक्स वगैरह है या फिर एजुकेशनल जो भी डिटेल्स है तो वो सब आपको जो कंटेंट है वो आपको जो है आपके एड्रेस पर भेजा जाता था कुरियर की ओर से। लेकिन बहुत सारे लोग जो है रॉन्ग एड्रेस डाल रहे थे और कुछ यानी कि अधूरा एड्रेस डाल रहे थे, अनकम्प्लीट, तो उनकी वजह से उन्होंने जो है स्टडी सेंटर पे जो है बुक्स वगैरह देना चालू कर दिया। लेकिन आपका जो भी डिग्री सर्टिफिकेट रहेगा, मार्कशीट रहेगा, तो वो आपका स्पीड पोस्ट से जो है या फिर कुरियर से जो है आपका इसी एड्रेस पे आएगा। तो आपको ध्यान रखना है, आपको यहाँ पर जो आपका एड्रेस है वो आपको सही से डालना है और अच्छा खासा आपको एड्रेस यहाँ पर डाल सकते हैं, ठीक है। तो जो भी है आपका वो डाल सकते हैं। बेस्ट रहेगा कि आपका आधार कार्ड पर जो एड्रेस है उसका नियर बाय लोकेशन डाल के जो आप यहाँ पर कर सकते हैं। जैसे कि आपके आजू बाजू में कोई मंदिर होगा या फिर कोई और कुछ बड़ा लोकेशन हो सकता है, स्कूल हो सकता है, ग्राम पंचायत का कार्यालय हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, तो उस उस हिसाब उस हिसाब से आप यहाँ पर डाल सकते हैं। और बस स्टॉप वगैरह पास होंगे तो वो भी आप यहाँ पर डाल सकते हैं। मतलब आपको कोई लैंडमार्क चाहिए क्योंकि जो भी कुरियर वाला रहेगा, अभी पोस्ट वाला तो आपके गाँव का होता है तो कोई दिक्कत नहीं होती है, आपको सब मालूम होता है। लेकिन जो कुरियर वाले होते हैं तो उनको ये सब मालूम नहीं होता, तो आप जहाँ पर जो आपको ठीक से एड्रेस डालना है जो जो कि उसको मिल जाएगा, ठीक है। तो ठीक से आपको यहाँ पर एड्रेस डाल देना है और उसको एक बार आपको फिर से वेरीफाई करना है, दोहराना है, ठीक ठाक वगैरह है या नहीं है, और उसके बाद आप जो इसे नीचे सेव कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको जो है दोस्तों यहाँ पर कोई लैंडमार्क वगैरह होगा आपका तो वो डाल सकते हैं। जैसे कि अभी ये जो स्टूडेंट है ये बंजारा है, तो हमने यहाँ पर क्या कर दिया है कि बंजारा तांडा या फिर तांडा बस्ती जो भी आप वहाँ पर डाल सकते हैं, अपने हिसाब से डाल सकते हैं। अगर कोई मोहल्ले में रहता है तो मोहल्ले का नाम डाल सकते हैं, उसका गली नंबर डाल सकते हैं, जो भी हो। सिटी में जो ज़्यादातर प्रॉब्लम होती है तो आप वहाँ पर डाल सकते हैं, छोटे गाँव में कोई दिक्कत नहीं होती। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर जो आपका क्वालिफिकेशन जो है आपको डालना है, लास्ट क्वालिफिकेशन डालेंगे तो अच्छा रहेगा, जो भी आपके पास है वो डाल सकते हैं। तो बेसिक कॉमन जो है दसवीं का बारहवीं का आप डाल सकते हैं। अगर आपके पास खाली बारहवीं का है तो आप बारहवीं का डाल डाल सकते हैं, ओके। तो दोनों डालेंगे तो अच्छा रहेगा। आपको यहाँ पर आपका स्टेट बोर्ड सेलेक्ट करना है, मतलब आप जहाँ पर पढ़े हो आपको उसका बोर्ड सेलेक्ट करना है। जैसे कि स्टेट बोर्ड में होगा तो आपको स्टेट बोर्ड सर्च सर्च करना है, जो भी होगा, महाराष्ट्र, कर्नाटका, गोवा वगैरह, ठीक है।
और जो लोग जो है यहाँ पर जो सी बी एस ई से आते हैं तो वो आप यहाँ पर जो है सेंट्रल पब्लिक स्कूल या फिर सी बी एस ई जो भी है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर सबसे बड़ी दिक्कत होती है कि आपका जो रिजल्ट है, रिजल्ट कब आया था, तो बहुत सारे लोगों को जो है डेट मालूम नहीं होती। तो आपसे बेहतर है कि आप क्या करेंगे, आपकी जो मार्क्स, आपकी जो मार्कशीट रहती है तो उस पर जो है एग्ज़ाम की डेट रहती है, जैसे कि फरवरी, जनवरी, मार्च वगैरह। अगर आप दसवीं में है तो मार्च रहेगी, अगर बारहवीं में है तो फरवरी रहेगी, तो वही आपको यहाँ पर डाल देना है। जो भी आपका मार्कशीट पर होगा एग्ज़ाम मंथ वगैरह, तो वही आप यहाँ पर डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, इसको कोई वेरीफाई नहीं करता। लेकिन खाली जो आपका जो सीट नंबर है वो ओरिजिनल होना चाहिए, क्योंकि लोग सीट जो यूनिवर्सिटी वाले हैं तो आपके सब मार्क्स वगैरह जो है क्रॉस वेरिफिकेशन करते हैं, तो उसके लिए ज़रूरी होता है। और आपका जो मार्कशीट है तो आपने जो मार्कशीट अपलोड करेंगे या फिर आपकी जो मार्कशीट का नंबर रहता है, मेमो नंबर, तो वो आपके यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद आपके जो जितने भी मार्क्स वगैरह है तो वो सब मार्क्स वगैरह आपको जो है यहाँ पर जो है डालने हैं, ठीक है। तो आपके यहाँ पर ध्यान रखना चाहिए, आपके जो भी मार्क्स वगैरह होंगे वो आपको सही से डालना है। उसके बाद सेम जो प्रोसेस है आपको दोस्तों यहाँ पर आपका जो एच एच एस सी यानी कि जो भी आपके बारहवीं के परसेंटेज है तो वो सेम आपको भर देना है। आपकी स्ट्रीम कौन सी थी, Marathi, sorry science, commerce, arts वगैरह जो भी होगा वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर देना है, ठीक है। और दोस्तों ये जो जो है वो सबके लिए लागू होता है। अगर आप फर्स्ट ईयर में एडमिशन लेना चाहते हो तो आपको दसवीं बारह डालना पड़ेगा। अगर आप पीजी में एडमिशन लेना चाहते हो तो आपका जो भी आपका यूजी हुआ होगा, यानी कि आपका जो डिग्री सर्टिफिकेट हुआ होगा बी ए बी कॉम में आपने रेगुलर में किया होगा, तो आपको डिग्री भी अपलोड कर देना है। जैसे कि हमने यहाँ पर S S C H S C डाल दी है, उनका रोल नंबर डाल दिया है, ठीक है, पास हुए है आप फेल हुए वो भी आप यहाँ पर डाल सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोगों का जो है बारहवीं में एक दो सब्जेक्ट रहता है तो वो भी इसमें एडमिशन ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ओके। उसके बाद आपका जो रिजल्ट डेट रहेगा, जैसे कि मैंने आपको शुरू में बताया था, रिजल्ट डेट बहुत लोगों को मालूम नहीं होता है, तो बेहतर रहेगा दोस्तों आपको यहाँ पर जो है आप मार्कशीट का नंबर डालिए और जो भी डेट ऑफ एग्जाम होगी वही आप यहाँ पर date of result as a डाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ओके। उसके बाद आपको कितने मार्क्स मिले हैं, ऑप्टेन मार्क्स कितने हैं, टोटल मार्क्स कितने थे, बारहवीं को छः सौ पचास रहते हैं और दसवीं को पाँच सौ रहते हैं, तो पाँच सौ में से कितने मिले या फिर साढ़े छः सौ में से कितने मिले वो आपके यहाँ पर डाल देना है, वो ऑटोमेटिक एग्रीगेट करके आपका परसेंटेज वहाँ पर शो हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपने अगर जे डबल ई की एग्जाम दी है तो डाल सकते हैं, नहीं डाले तो, तो भी चलेगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर जो है डिग्री पीजी जो भी होगा वो आप यहाँ पर डाल सकते हैं, डिप्लोमा हुआ तो वो भी डाल सकते हैं। अगर आप फर्स्ट ईयर आप अगर आप पीजी में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पर डिग्री का सर्टिफिकेट अपलोड कर सकते हो, नहीं है तो आप जो है वो भी डाल सकते हो उसके रिगार्डिंग। अगर आप फ्रेशर हो तो आप फ्रेशर के लिए आपको जो है दसवीं बारहवीं कंपलसरी है। अगर आप पीजी में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको जो है डिग्री सर्टिफिकेट अपलोड करना मैंडेटरी है, तो आपको बारहवीं की और डिग्री के सर्टिफिकेट अपलोड करना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपके यहाँ पर कुछ रिजर्वेशन होगा तो आपका डाल सकते हैं, या फिर आपकी जो कैटेगरी है V J D T D T A वगैरह जो भी होगा, वी जे एन टी वगैरह, ओ बी सी ओपन, जो भी आपकी कैटेगरी वो आप यहाँ पर डाल सकते हैं। आपकी सब कैटेगरी क्या है वो भी आप यहाँ पर डाल सकते हैं। जैसे कि ये बंजा ये जो लड़का है, ये जो स्टूडेंट है वो बंजारा है, यानी कि वी जे एन टी में आता है, तो ये इसका जो जो है V J D T A इसका जो है कैटेगरी रहेगा कास्ट के लिए, और इसका जो सब कैटेगरी रहेगी वो बंजारा रहेगी। तो हमने यहाँ पर बंजारा सेलेक्ट कर दिया है। अभी आपका जो है नीचे आप चाहे तो यहाँ पर और भी सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि आपकी पेरेंट्स क्या करते हैं, फार्मिंग करते हैं या फिर बिजनेस करते हैं, जॉब करते हैं, आपका इनकम सर्टिफिकेट कितना, इनकम कितना है वो भी आप डाल सकते हैं, ठीक है। दोस्तों आपके जो है यहाँ पर एक बार आपने ये जो इन्फॉर्मेशन डाल दी है तो उसे आप चेंज नहीं कर सकते। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, ध्यान से आपको वन बाय वन सब कुछ जो डिटेल है आपकी वो सबको यहाँ पर वेरीफाई करनी है, आपने सही से डाला या नहीं डाला है, क्योंकि अगर आप खुद से फॉर्म भरे तो आपका जो है आपके हाथ से जो है मिस्टेक हो सकती है, ये जायज़ बात है, ठीक है। उसके बाद आपको सेव कर देना है। और सबसे अहम बात दोस्तों यहाँ पर यह है कि आपको जो है अभी पासपोर्ट अपलोड कर लेना है। तो पासवर्ड और सिग्नेचर जो है आपको यहाँ पर अपलोड कर देनी है। तो जितनी भी आपको साइज़ दिखेगी रेड कलर में, जो रेड डॉट दिखेंगे आप, ठीक है, तो वो आपके उस, उस प्रकार के उस साइज़ में आपको सेलेक्ट करना है और उसको अपलोड कर देना है क्रॉप करके, ठीक है। और आपकी जो भी सिग्नेचर है, और दोस्तों ध्यान में रखिए कि आपको फ़ोटो अच्छा खासा अपलोड कर देना है और सिग्नेचर भी जो है अच्छी खासी आपको अपलोड कर देनी है, क्योंकि ये वही जो है आपके डिग्री सर्टिफिकेट पे और आपके मार्कशीट पे जो है ऑटोमेटिकली जो है वहाँ पर शो होती है, ठीक है। तो इसको आप क्रॉस करके जो है अपने सिग्नेचर को अपलोड कर सकते हैं। सिग्नेचर की साइज़ कितनी होनी चाहिए और फोटो की साइज़ कितनी होनी चाहिए पासपोर्ट की, वो आपको रेड लाइन में दिखाई दे दी है, आप उसमें पढ़ के आप उसे कर सकते हैं, सेव कर सकते हैं, ठीक है। अभी आपको प्रोसीड पर क्लिक कर देना है, यानी कि आपका फोटो और आपके सिग्नेचर जो है वो सक्सेसफुली अपलोड हो चुकी है। अभी आपको यहाँ पर पूछ रहा है आपका मोबाइल नंबर कौन सा है, प्राइमरी सेकेंडरी वगैरह, पेरेंट्स का भी नंबर डाल सकते हैं, वो व्हाट्सअप पे है या नहीं है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है और आपको सेव कर देना है। दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपकी जो सारी की सारी जो है सिक्स स्टेप जो है पूरी हो चुकी है। अभी आपको फाइनल कंफर्म करना है, जब तक आप कंफर्म नहीं करेंगे तब तक आप यहाँ पर अप्लाई नहीं करेंगे। तो आपको कंफर्म करने के लिए दोस्तों एक बार फिर से आपको जो है क्रॉस वेरिफिकेशन करना है, आपने जो नाम डाला सही से डाला या नहीं है, एड्रेस कौन सा है, डेट ऑफ बर्थ कौन सी है, मोबाइल नंबर, मेल आईडी, आपका नाम मराठी या फिर हिंदी में जो फिर आपका डेट ऑफ प्लेस कहाँ पे है, ठीक है, A B C I D सही है गलत है, आपको A B C I D compulsory है तो A B C I D कैसे बनाना है मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। मदर का नाम आपको मराठी हिंदी में सेम है या नहीं है, ठीक है, आपका पैन नंबर, आधार नंबर जो भी कुछ होगा, या फिर आपका जो वोटर आईडी होगा, जो भी आप यहाँ पर इन्फॉर्मेशन भरेंगे तो वो दोस्तों वो आपको एक बार फाइनली जो है आपको एक बार क्रॉस वेरीफाई करनी होती है कंफर्म करने से पहले। तो आपके यहाँ पर कॉन्टैक्ट आपका जो है वो वेरीफाई करना है, आपका मोबाइल नंबर, मेल आईडी, उसके बाद आपका एड्रेस, आपने जो एड्रेस डाला है वो भी आपको यहाँ पर वेरीफाई कर देना है, ठीक है। उसके बाद आपको दोस्तों नीचे जो होता है रिजर्वेशन, आपकी जो आपने जो कास्ट वगैरह सेलेक्ट की है तो वो भी आपको यहाँ पर वेरीफाई करनी होती है। और दोस्तों ध्यान रखिए आपको जो आपका जो एड्रेस आएगा वो आपको सही से डालना है, क्योंकि सब कुछ डिटेल जो है वहीं पर आपको आ जाती है। उसके बाद आपको जो रिजर्वेशन कास्ट वगैरह है वो आपको यहाँ पर डाल देना है। अगर आपको आप ओपन से जनरल से भरेंगे तो आपको कोई डॉक्यूमेंट नहीं लगेगी, लेकिन आप अगर कास्ट से भरेंगे तो आपको जो है कैटेगरी का जो सर्टिफिकेट लगेगा। उसके बाद आपको दोस्तों यहाँ पर देखिए आप एजुकेशन का भी डिटेल आप यहाँ पर वेरीफाई कर सकते हैं। सब कुछ ठीक ठाक रहा, एकदम हंड्रेड परसेंट सही है तो आप यहाँ पर कंफर्म कर सकते हैं। कंफर्म करने का दोस्तों आप ऑटोमेटिकली जो है एडमिशन पर जाओ, टैब पर आपको जाना है, ठीक है। आप यहाँ पर ऑटोमेटिकली जो है एडमिशन टैब पर आओगे, अप्लाई ऑनलाइन, तो यहाँ पर आपको जो भी कोर्स लेना है आप यहाँ पर ले सकते हैं। या तो मैं आपको प्रोफाइल तो कंफर्म हो चुकी है और अभी जो है यहाँ पर एडमिशन के लिए भी फाइल अप्लाई, अप्लाई ऑनलाइन का ऑप्शन आ चुका है। तो इसका मतलब आपकी प्रोफाइल सक्सेसफुली सेव हो चुकी है। आप चाहे तो डैशबोर्ड में जा सकते हैं, उसके बाद आपको फिर से अप्लाई कर सकते हैं या फिर आप कंटिन्यू अप्लाई ऑनलाइन पर कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर डेमो के लिए आपको बताना चाहूँगा, यहाँ पर मैं बी कॉम इंग्लिश मीडियम के लिए एडमिशन यहाँ पर ले रहा हूँ स्टूडेंट्स का, एज अ डेमो ले रहा हूँ, ठीक है। किस प्रकार से आपको लेना है, आपको यहाँ पर जो आपका लास्ट क्वालिफिकेशन है ट्वेल्व का, अगर आप फर्स्ट ईयर में एडमिशन ले रहे हो तो आपको ट्वेल्व का ग्रेजुएशन होना बहुत, सॉरी ट्वेल्व का पास आउट होना बहुत जरूरी होता है। अगर आप पीजी में एडमिशन ले रहे हो तो आपका जो है डिग्री सर्टिफिकेट होना बहुत ही जरूरी होता है।
अभी हमने यहाँ पर जी जीरो टू डाल के जो है com commerce sorry B com के लिए इंग्लिश मीडियम का चूज़ किया। उसके बाद आपको यहाँ पर जो है आपका कॉलेज सेलेक्ट करना है, तो कॉलेज के लिए आप सिटी का नाम डाल सकते हैं, आपके आजू बाजू में जो भी सिटी होगी तो उस आप पर डाल सकते हैं, जैसे कि तालुका, डिस्ट्रिक्ट वगैरह हो गया, ठीक है, तो आप यहाँ पर डाल सकते हैं। तो यहाँ पर जो हमारे पास पास जो है बुल्ढाना डिस्ट्रिक्ट में जो आपको मेकर है, तो मेकर में हमें एक कॉलेज देखने को मिलता है। आपकी जो लैंग्वेज है, मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन, वो इंग्लिश रहेगी, तो आपको इंग्लिश सेलेक्ट कर देना है। आपका जो भी कंपल्सरी सब्जेक्ट रहेगा दोस्तों, वो आप पर सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं आज आपको डेमो बता रहा हूँ, आपको जिस प्रकार में जिस फील्ड में आपको एडमिशन लेना है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको सब्जेक्ट सेलेक्ट होने के बाद जो दोस्तों आपको कंटिन्यू कर देना है। अगर आप आपके पास नॉन क्रीमिलेयर है और अगर आप जो है कास्ट में सॉरी आपको जो स्कॉलरशिप में अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको स्कॉलरशिप के लिए डॉक्यूमेंट लगेगी, वो आपको देनी है। तो आपका मात्र एडमिशन जो है वो दो सौ नब्बे में हो जाएगा। अगर आप आपके पास नहीं है डॉक्यूमेंट, आप नो करना है, नो करके आपको रेगुलर फ़ी भरनी है, तो रेगुलर फ़ी जो है दोस्तों आपकी लगभग जो है साढ़े तीन चार हज़ार के आसपास फीस रहेगी। जो भी फीस रहेगी वो हो सकती है, अलग अलग फील्ड में अलग अलग फीस होती है, ठीक है। तो उसमें जो आप यहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं। दोस्तों इस प्रकार से आपको बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस दोस्तों, इस प्रकार आप यहाँ पर एडमिशन कर सकते हैं। आप डैशबोर्ड में जाके आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको नीचे अप्लाई ऑनलाइन का ऑप्शन आ चुका है। आप जिस फील्ड में आप एडमिशन लेना चाहते हैं उसमें आप ले सकते हैं। दोस्तों मेरा जो मकसद था आज के इस वीडियो का बस इतना ही था कि आपको किस प्रकार से आपको रजिस्ट्रेशन करना है, किस प्रकार से आपको एडमिशन करना है। तो इस प्रकार से दोस्तों आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, मैं जो कि मैंने आपको स्टेप बता दिए हैं। उसके बाद आपको जो भी आपका एप्लीकेशन अप्लाई करेंगे तो उसके बाद आप यहाँ पर उसका स्टेटस वगैरह चेक कर सकते हैं। आपने जो भी ऑनलाइन फ़ीस पेड की है तो उसका भी आपको जो है यहाँ पर मिल जाएगा, उसका भी आपको यहाँ पर कन्फर्मेशन मिल जाता है। सो I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए, सीखते रहिए। जय हिंद, जय भारत।